हाय फ्रेंड, मैं Advocate Kailash Saini आपसे इस यूट्यूब के माध्यम से दोस्तों मैं बिना तलाक के दूसरी शादी करने पर क्या सजा का प्रावधान है और के कैसे होती है और किस प्रकार से बिना तलाक शादी की जाती है, दोस्तों इसके बारे में मैं आपसे चर्चा करूंगा इस वीडियो में। दोस्तों मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको ये बताना चाहता हूँ, कोई भी व्यक्ति अगर बिना तलाक लिए हुए अगर दूसरी शादी करता है तो वो वैलिड नहीं होगी। अगर वो करता है तो उसमें भारतीय कानून के आधार पर 494 आईपीसी में 7 साल की सजा का दोषी पाया जाता है, साथ साथ उसके फाइन भी लगाया जाता है, जुर्माना भी लगाया जाता है। अगर दोस्तों कोई भी व्यक्ति पति पत्नी होते हुए भी अगर किसी लड़की के साथ धोखा करता है, छुपाता है कि मेरी शादी नहीं हुई है, अगर वो उस कंडीशन में शादी करने के बाद अगर बच्चे बच्ची पैदा हो जाता है हो जाता है तो उसको लड़की को अगर बाद में पता चलता है कि इसकी शादी हो रखी है तो वो लड़की उसके खिलाफ 494 का केस फाइल कर सकती है और जो उसके लड़का या लड़की पैदा हुई है वो वैलिड माना जाएगा और उसकी जो पैतृक संपत्ति या उसकी जो संपत्ति उसमें उस लड़का लड़की का हक होगा। अगर इस शादी को वैलिड कैसे माना जाता है दोस्तों, बिना तलाक अगर कोई पति पत्नी है उसमें से पत्नी शांत हो जाती है या मृत्यु हो जाती है तो वो अगर तलाक बिना तलाक भी शादी करता है तो वो वैलिड मानी जाती है कि इसकी, क्योंकि उसके कोई दूसरी पत्नी नहीं है। अगर दोस्तों मैं इस वीडियो में ये स्पष्ट करना बताना चाहता हूं कि अगर कोई व्यक्ति ये कहे कि मेरी कोई पत्नी या पति नहीं है, लेकिन दोस्तों पूरी पड़ताल करने के बाद में ही दूसरी शादी करे। अगर कोई व्यक्ति बिना तलाक शादी करता है तो उसको 7 साल का जुर्म, 7 साल की सजा के साथ साथ सख्त फाइन भी देना पड़ेगा। दोस्तों कोई भी व्यक्ति अगर दूसरी शादी करता है तो वो बिना तलाक के तो अनवैलिड माना जाएगा। ये भारतीय कानून के आधार पर माना जाता है। भारतीय कानून में स्पष्ट कहा गया है कि 494 का कोई दोषी पाया जाता है तो उसको 7 साल की सजा के साथ साथ जुर्माना भी देना होगा अगर वो किसी के साथ ऐसा व्यवहार करता है। लेकिन दोस्तों हिंदी रीति रिवाज या मुस्लिम रीति रिवाज के अनुसार अगर कोई मुस्लिम लड़का दूसरी शादी करता है वो किस प्रकार करता है, उस मुस्लिम लड़के को 4 शादियों करने का कानून है, लेकिन वो किस प्रकार से मान्य है। कोई भी मुस्लिम लड़का अगर शादी करता है, जिस प्रकार निकाह करता है तो वो चार शादियां कर सकता है, लेकिन जो रजिस्टर्ड शादी कर लेता है तो वो चार शादी करने का प्रावधान भी नहीं है। इसलिए दोस्तों, इसी प्रकार हिंदू व्यक्ति बिना तलाक के दूसरी शादी नहीं कर सकता, ये कानून में स्पष्ट लिखा गया है। इसलिए दोस्तों, कोई भी व्यक्ति अगर ये कहे कि मैं बिना तलाक लिए शादी करना चाहता हूं, किसी लड़की को अगर फंसाना चाहता है तो गलत है। इसलिए दोस्तों, मैं तो इस वीडियो के माध्यम से इतना बताना चाहता हूं, कोई भी व्यक्ति बिना तलाक के शादी नहीं, नहीं करे। अगर वो ऐसी हिम्मत करता है और करता है तो उसको सात साल का सजा तो भुगतनी पड़ेगी, साथ साथ फाइन भी देना पड़ेगा। इसलिए मित्रों, मैं इस वीडियो में आपसे ये बताना चाहता हूं कि कोई भी व्यक्ति बिना तलाक के शादी करता है तो वो सात साल की सजा तो भुगतेगा, साथ साथ फाइन भी देना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों, बिना तलाक शादी करना वैलिड नहीं है, असंवैधानिक करार दी गई है, मतलब गलत करार दिए गए है। इसलिए दोस्तों, कोई भी व्यक्ति बिना तलाक अगर शादी करता है तो वो गलत है। इसलिए दोस्तों, मैं इस वीडियो में आईपीसी चार सौ चौरानवे स्पष्ट कहा गया कि कोई व्यक्ति अगर दूसरी शादी, एक शादी शुदा जिंदगी होते हुए दूसरी शादी करता है तो चार सौ चौरानवे का दोषी पाया जाता है और सात साल की सजा का उसको प्रावधान है, उसको सात साल की सजा का और जुर्माना दोनों देना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों, मैं इस वीडियो के माध्यम से इतना कहना चाहता हूं, अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों इसको लाइक, शेयर और कमेंट्स जरूर करें। मैं इससे भी अच्छा और वीडियो आपके सामने पेश करने की कोशिश करूंगा। इसलिए दोस्तों, मेरा चैनल Kanoon ki Awaaz में आपका सभी का स्वागत है। धन्यवाद। जय हिंद।